नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था आपको कि देखिएगा रात को ही देखिएगा एग्जैक्टली बता दिया जाएगा जो भी ब्रीफिंग आएगी। कल के वीडियो में भी मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करी थी कि लाइक आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि जो भी फेड ने बोला उसका एक्चुअल रिएक्शन क्या आएगा। तो वो मैंने आपको टेलीग्राम पे अपडेट किया था। आज भी बहुत सारी अपडेट आनी है और फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन देखिएगा और मार्केट एग्जैक्टली कहाँ से गिरेगा कहाँ से उठेगा, और ये प्रॉफिट चाहते हैं तो ऑप्शन बायर हैं तो ज्वाइन कर लीजिए हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। तो आपको पता है कि पूरी तरीके से देखिएगा एक के बाद एक डेटा जो है वो काफ़ी बेटर आ रहा है डोमेस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप चेकआउट करेंगे डोमेस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। बट the thing is, एक चीज़ आगे आपको याद रखनी है कि ये फेस्टिव सीज़न का डेटा है। अगर फेस्टिव सीज़न में देखिएगा ये जो डिमांड है वो लो बना रही है, तो वो जो एक्चुअल में फेस्टिव सीज़न ख़त्म होगा तब क्या एक्चुअल फिगर देखने को मिलेंगे। लेकिन अभी के लिए गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट आ चुका है डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन का। आप देख सकते हैं इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा टारगेट है, लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि जो रिकॉर्ड हैं, जो रिकॉर्ड हाई बनते आप देख रहे थे, अब आपको रिकॉर्ड लो बनते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस पे जाके आपको पढ़ना है, the source of information checkout करना है। 21 महीने का अगर आप देखेंगे, आपने सीपीआई इन्फ्लेशन देखा था, सीपीआई इन्फ्लेशन एक पीक बनाया था, देन आफ्टर that देखिएगा डाउन हुआ था, देन आफ्टर that down हुआ था। आरबीआई ने भी एक्सपेक्टेशन 6.1 का किया गया था, बट लेकिन अगर आप देखेंगे तो हमारे फिगर्स आए थे कंट्रोल में, यानी कि क्या आपको देखने को मिला था, कंट्रोल्ड फिगर देखने को मिले थे टॉलरेंस लेवल 4 टू 6 के बीच में। अब आपको पता है सीपीआई इन्फ्लेशन अगर कम हो रहा है तो इसके पीछे की चेन होती है डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन, यानी कि थोक महंगाई कैसी है। थोक महंगाई देखिएगा अगर बढ़ रही है तो इसका मतलब है खुदरा महंगाई, यानी कि जो रिटेल इन्फ्लेशन होता है वो अपने आप ऑटोमेटिकली बढ़ता है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 21 महीने का लो बनाया है, which is already a very very good figure. और अगर आप देखेंगे कि इन्होंने एक काफ़ी बड़ा देखिएगा जो लो है वो 21 महीने का अप्रॉक्स अप्रॉक्स हिट कर दिया है, जो बाजार के लिए अच्छी अपडेट है, साथ ही साथ इंडियन इकॉनमी के लिए भी बहुत अच्छी अपडेट है। तो बहुत ही अच्छी खबर देखिएगा आ रही है। अगर आप देखेंगे जो लो बनाया है आसपास जो सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा है उसके आसपास का है 5.85% के आसपास। और आगे के कुछ प्रोजेक्शंस भी आ गए कि आगे के प्रेडिक्शंस क्या हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इकरा चीफ देखिएगा चीफ इकोनॉमिस्ट जो हैं अदिति नायर, वो ये कह रही हैं कि दिसंबर में भी इसमें फर्दर फॉल देखने को मिलेगा, फर्दर ड्रॉप देखने को मिलेगा। और उसका उन्होंने फिगर बताया है कि जो कमोडिटी के प्राइजेस हैं वो ईज हो रहे हैं, कमोडिटी के प्राइजेस क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, जिस कारण से दिसंबर का डेटा भी बेटर देखने को मिलेगा। तो ये एक बड़ा फिगर है, बड़ा अपडेट है। आपको भी पता है कि ये किसी ने सोचा नहीं था और इस तरीके की हेल्प हो जाएगी। और अगर आप देखेंगे जो शार्प ड्रॉप आया है, यानी कि जो फेवरेबल डेटा आया है वो फूड इन्फ्लेशन में आया, जो कि आपको पता है नीड एसेंशियल आइटम है रूरल पर्टिकुलर एरिया के लिए भी। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे that the price pressure in the economy has peaked, और ये बहुत अच्छी बात है। और आगे अगर आप देखेंगे तो 11 मंथ का देखिएगा रिटेल इन्फ्लेशन ने देखिएगा क्या बनाया था, लो बनाया था अभी रिसेंटली। और जब देखिएगा चेन क्या होती है, प्रोड्यूसर के पास से प्राइस चलता है, फिर होलसेलर के पास पहुंचता है, फिर रिटेलर के पास पहुंचता है, फिर आपके पास आता है सीपीआई। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे ही अगर देखिएगा, अगर यहाँ पे प्राइस ज़्यादा है तो यहाँ पे होंगे और यहाँ पे होंगे। तो जब देखिएगा यहाँ पे अगर प्राइस कम हो रहा है, यानी सीपीआई इन्फ्लेशन, यानी कि कंज्यूमर को, कस्टमर को अगर कम दामों पे चीज़ें मिल रही हैं तो अपने आप ही है कि जो थोक विक्रेता हैं उनको चीज़ें और कम मिल रही होंगी। तो ये ऑटोमेटिकली काफ़ी अच्छा है। लेकिन ये गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इसलिए अच्छा है जो गवर्नमेंट अपने आप को डिफेंड कर सकती है इस पर्टिकुलर बजट में। एक फरवरी को अच्छी तरीके से गवर्नमेंट ये कह सकती है कि हमने महंगाई की दर को काबू में ले आए हैं, आरबीआई भी ये कह सकता है, और हम पूरी तरीके से कंट्रोल्ड बैलेंस के साथ देखिएगा इकोनॉमिक ग्रोथ कर रहे हैं, क्योंकि हमने अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया है, अच्छे जीएसटी कलेक्शंस किए हैं, हमने कंपैरेटिवली टू the देखिएगा ग्लोबल इकॉनमी अपनी चीज़ों को काफ़ी अच्छी तरीके से सुधारा है। तो वो सारी चीज़ें देखिएगा गवर्नमेंट इस पर्टिकुलर देखिएगा सिनेरियो में लेकर एक पब्लिक एक्सपेंडिंग के लिए जा सकती है, बड़े इंफ्रा इन्वेस्टमेंट के लिए जा सकती है, जो कि कैपिटल मार्केट के लिए सबसे अच्छी अपडेट होगी। तो आगे चल के तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी होने वाली है, क्योंकि कोर रिटेल इन्फ्लेशन में भी हम लोग को काफ़ी ज़्यादा सक्सेस मिली है, और साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन में भी काफ़ी सक्सेस मिली है। लेकिन अभी बस ये देखना है कि जो आर बी आई है वो रेट हाइक कब रोकता है। अब आगे अगर आप चेकआउट करेंगे तो लगातार फरवरी से लगातार इन्फ्लेशन बढ़ता चला जा रहा था, अब थोड़ा सा इसमें डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। और अगर आप देखेंगे तो 21 महीने का लो बनाया है, और ये लो देखिएगा जब पर्टिकुलर बना था तो आप समझ सकते हैं कि उस समय देखिएगा आप चेकआउट कर सकते हैं 2021 का टाइम था, और आप देख सकते हैं यहाँ पे लोवेस्ट लेवल सिंस फरवरी 2021 जब ये आपने डेटा देखा था। तो अब आप ये डेटा देख रहे हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा कंपैरेटिवली काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। और आप देख सकते हैं कि जो डेटा है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ के भी आया है कि नवंबर देखिएगा 2021 में बड़ा पीक बना था, 14.87% डेटा देखने को मिल रहा था, लगातार बढ़ रहा था और अब देखिएगा जाके काफ़ी अच्छा फॉल डाउन देखने को मिला है। जो भी डेटा है वो देखिएगा पूरी तरीके से मिनिस्ट्री की तरफ से आया है, तो आप बिल्कुल रिलाय कर सकते हैं इस पर और आप समझ सकते हैं कि इन्फ्लेशन का कम होना कितना अच्छा है बाज़ार के लिए। तो कल के लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूलिएगा। हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करना ना भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा।